जय साई राम, नमस्कार। मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। मैं Brij mohan suri motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, आज आपके लिए लेकर हाजिर हूं एक नया विषय। आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे। आप जानते हैं कि हम लगातार नए-नए विषय आपके लिए लेकर हाजिर रहते हैं, तो आइए आज का विषय शुरू करते हैं। आज धनतेरस है। आज विशेष कृपा परमात्मा की भक्तों पर होती है। आज विशेष कृपा भक्तों पर प्रभु की हो भी सकती है। हम बहुत अधिक शक्तियां ले सकते हैं। आज खरीदारी का दिन है। आज लोग शॉपिंग करते हैं, लक्ष्मीजनक चीज़ें अपने निवास पर लाते हैं। मैं पहले वीडियो में बता चुका हूं कि आपने कांच का सामान नहीं खरीदना है, एल्युमिनियम का सामान नहीं खरीदना है। आज यहाँ पर हम बताएंगे एक ऐसी वस्तु जिसे खरीदने से बहुत ही ज़्यादा लाभ हो सकता है। एक ऐसी वस्तु जिसे यदि आप खरीद लेते हैं तो सोना चांदी भी उसके सामने फीके हैं। मैं यहाँ पर एक कथा कहना चाहूँगा। एक फैमिली थी, एक परिवार था, बहुत भक्त थे वह, परंतु बहुत गरीब थे। बहुत तीर्थ यात्राएं की। एक बार एक साधु उनके निवास पर आया। साधु ने भोजन मांगा, उन्होंने भोजन करा दिया। साधु महाराज चले गए। 15 दिन बाद फिर साधु महाराज आए, भोजन मांगा, उन्होंने करवा दिया। साधु महाराज फिर चले गए। ठीक 15 दिन बाद फिर आए, भोजन मांगा, उन्होंने भोजन दिया। तो साधु महाराज ने कहा कि मुझे ऐसा क्यों लगता है कि जब भी आप मुझे भोजन देते हैं आपके पास और भोजन नहीं होता है। तो जो गृहिणी थी उसके आंखों में आंसू आ गए और उसने कहा, आप सत्य कह रहे हैं, हमारे पास इतना ही भोजन होता है, परंतु अतिथि देवो भव, हम आपको अपने निवास से खाली कैसे जाने दें, इसलिए वह भोजन आपको खिलाकर हम पानी पीकर सो जाया करते हैं। साधु ने कहा कि 4 रोज बाद धनतेरस है, मैं आपको एक वस्तु बताता हूँ, वह वस्तु आप अपने निवास पर ले आइएगा, सोने चांदी को भी फीका कर देगी वह वस्तु, परंतु जरूरी है कि आप कम से कम 200 व्यक्ति को जरूर बताएं कि ये वस्तु लानी है, तो आपके घर में कभी आर्थिक तंगी नहीं होगी। गृहिणी ने कहा, महाराज मैं समझी नहीं। कहते हैं कि जो वस्तु मैं तेरे को बता रहा हूं तू आगे 200 व्यक्ति को बताएगी ताकि उनका भला हो, तो तेरा भला बहुत ज़्यादा होगा।
तू नहीं भी बताएगी तब भी तेरा भला तो होगा, लेकिन यदि तू बताती है तो बहुत ज़्यादा भला होगा। तब उस गृहिणी ने कहा, महाराज कृपा कीजिए, यदि आप कुछ ऐसा बता देते हैं जिससे हमारी आर्थिक तंगी दूर हो जाती है तो पूरी ज़िंदगी हम आपको कभी भूल नहीं सकते हैं। साधु महाराज ने कहा कि ये सब बताने के लिए मैं कल आऊँगा। इतना कहकर साधु महाराज चले गए। अब गृहिणी इंतजार करती रही कि कब अगला दिन आए और साधु महाराज बताएं और वह वह वस्तु लाए और उसका भाग्य उज्जवल हो जाए। रात के वक्त उसने अपने परिवार से भी इस बाबत चर्चा की। परिवार भी उत्सुकता से साधु महाराज का इंतजार करने लगा। अगले दिन शाम ढलने को आ गई, परंतु साधु महाराज नहीं आए। अब परिवार को लगा कि शायद उनकी सेवा भाव में कोई कमी रह गई होगी तो साधु महाराज ने अपना फैसला बदल लिया होगा, शायद अब वो ना आए। इंतजार तो कर ही रहे थे। थोड़ी देर बाद साधु महाराज प्रकट हो गए। उन्होंने बड़ी श्रद्धा के साथ पाँव धोए, उनको बिठाया, भोजन कराया और हाथ बांधकर उनके समक्ष बैठ गए। साधु महाराज ने कहा कि मैं आपको वह वस्तु बताने वाला हूँ, आप वचन दीजिए कि आप 200 व्यक्तियों को आगे जरूर ये बताएंगे, ये सिर्फ अपने तक नहीं रखेंगे। परिवार ने कहा, महाराज आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? साधु महाराज बोले कि जब हमें कुछ अच्छा ज्ञान मिलता है तो कई बार अज्ञानतावश हम लोभी हो जाते हैं और सोचते हैं कि ये किसी को नहीं बताएंगे, हम खुद लाभ लेते हैं, हम किसी को क्यों बताएं, किसी का भला क्यों हो, हम अमीर होंगे, दूसरे लोग क्यों अमीर हो। परंतु उनको ये नहीं पता होता है कि ये बताने से ही धन आपके पास आएगा। यदि आप नहीं बताते हैं तो धन आपके पास नहीं आएगा। इसलिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा बताइए, उपहार भी दीजिए। यदि आप उपहार दे सकते हैं तो उपहार स्वरूप भी दीजिए, फिर देखिए कि आपको कितना लाभ मिलता है। परिवार ने कहा कि हम बिल्कुल बताएंगे महाराज, हम इस समय इस पोजीशन में तो नहीं है कि हम किसी को उपहार दे सकें, परंतु हम बताएंगे ज़रूर, घर घर जाकर बताएंगे, हम हर व्यक्ति को बताएंगे। अब कोई मानता है या नहीं मानता वो उस पर निर्भर करता है, परंतु हम ज़रूर बताएंगे। तब साधु महाराज ने कहा कि बहुत साधारण सी वस्तु है, मक्की का आटा, कॉर्न बोलते हैं जिसे, मकई छल्लियों में से दाने जो उतरते हैं उसका आटा बनता है, कॉर्न भी बोल देते हैं। तो आप मक्की का आटा अपने निवास पर ले आइए।
और ये धनतेरस के दिन ही खरीदना है, यानी आज ही खरीदना है। इसको खरीद कर ले आइए और यदि आप उपहार स्वरूप दे सकते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उपहार स्वरूप दे दीजिए। अब साधु महाराज के कहने पर उस परिवार ने जैसे तैसे आधा किलो मक्की का आटा लिया और अपने निवास पर ले आए। अब वे क्या देखते हैं कि अगले दिन से ही जहाँ पर वो मजदूरी करते थे, सिर्फ दस रुपये मजदूरी के मिलते थे, वहाँ पर उनको सुपरवाइजर बना दिया गया और वेतन चालीस रुपये रोजाना का हो गया। ऐसे करते करते पत्नी को भी काम मिल गया, बच्चों को भी मिल गया और उनका घर हरा भरा हो गया। अब तीन महीने बाद साधु महाराज फिर आए और पूछते हैं, अब सुनाइए। कहते हैं, महाराज आपकी कृपा है, हम बहुत खुश हैं। कहते हैं, आपने अपना वादा पूरा किया, 200 व्यक्तियों को बताया? कहते हैं जी बिल्कुल बताया। तो कहते हैं, अब अगली दिवाली को ध्यान रखना, ज़्यादा से ज़्यादा मक्की का आटा उपहार स्वरूप देना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताना, फिर देखना जितना फ़ायदा इस बार हुआ है उससे भी हज़ार गुना फ़ायदा होगा। उस परिवार ने वैसा ही किया और वह धन्ना सेठ के नाम से मशहूर हुए। आपने बहुत सारी कथाएं, बहुत सारी कहानियां धन्ना सेठ के नाम से सुनी होंगी। ये कथा उन्हीं के परिवार से है। तो यदि हम चाहते हैं कि इस धनतेरस पर हम बहुत अधिक लाभ अर्जित करें तो अपनी माँ के हाथों से ये आटा ले लीजिए, वो आपको उपहार कर दें। यदि आपके बच्चे हैं, आप अपने बच्चों को उपहार स्वरूप दीजिए, आस पड़ोस में भी उपहार स्वरूप दीजिए, अपने घर में भी खरीद कर लाइए। फिर देखिए कितना धन आपको मिलता है, कितनी शांति मिलती है, कितनी वाइब्रेशन मिलती है। ये जो बातें होते हैं इनके पीछे मूल कारण क्या है कोई नहीं जानता है। ये चमत्कारिक आशीर्वाद हैं परमात्मा के जो धरती पर हम सबको मिले हुए हैं। हम श्रद्धा से कोई कार्य करते हैं तो वह कार्य संपूर्ण हो जाता है, जब श्रद्धा नहीं होती है तो कार्य संपूर्ण नहीं होता है। आप लोग आटा ले आए, घर में रखा तो आटे के साथ एक वाइब्रेशन आई। कुछ लोग सोना खरीद लेते हैं, कुछ लोग चांदी खरीद लेते हैं, कुछ लोग बर्तन खरीद लेते हैं, परंतु मैं कहता हूं कि चाहे आप जितना भी सोना खरीद लीजिए, परंतु यदि आपने ये आटा नहीं खरीदा है तो उतना लाभ नहीं मिलेगा। परंतु यदि आपने आटा खरीदा है और आपने उपहार स्वरूप भी दिया है और 200 व्यक्तियों को आगे बताया है तो फिर देखिए लाभ।
फिर देखिए कैसे आपकी रुके हुए कार्य बनते हैं, कैसे आपकी तरक्की होती है, कैसे आप ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। ये सब कुछ उसी समय होना शुरू हो जाएगा जब आप अच्छे ढंग से इस टोटके को, इस उपाय को कर लेते हैं। प्रभु कहते हैं कि जो मैंने तुझे विशेष दिन दिए हैं, यदि उन विशेष दिनों में तू दूसरों का भला करता है तो तेरा भला तो मैं बहुत ज़्यादा कर दिया करता हूँ। यानी यदि हम दूसरों का भला करते हैं, दूसरों की मदद करते हैं, दूसरों के लिए हम अच्छा मांगते हैं तो हमारा खुद का भला हो जाता है। कहते हैं संसार का भला मांगते हैं हम तो हम बीच में ही आ गए, हमारा भला खुद हो गया और संसार का भला मांगने का पुण्य भी हमें मिल गया। जब हम सिर्फ अपना भला मांगते हैं तो वो सिर्फ हमारा भला होता है, परंतु जब हम संसार का भला मांगते हैं तो मांगने में जो हमने खुला दिल दिखाया उसकी वजह से हमें मांगने का पुण्य भी प्राप्त हो जाता है। हम परमात्मा की शक्तियां चाहते हैं, हम परमात्मा का आशीष चाहते हैं, तो हमें इस प्रकार से प्रभु के समक्ष बैठना होगा, नतमस्तक रहना होगा। फिर देखिए कैसे शक्तियां हमारी ओर बढ़ती हैं, फिर देखिए कैसे हम परमात्मा के समीप जाते हैं, फिर देखिए कैसे हम वह सब पा लेते हैं जो हमें मिलना चाहिए। तो आप ये मक्की का आटा लाइए, इसको करना कुछ नहीं है, बस ला कर रख लीजिए, सिर्फ परमात्मा की मूर्ति के समक्ष रखिए, उनको बोलिए कि ये स्वीकार कीजिए, इसको अमृत बना दीजिए, और फिर जहां आप अपना खाने पीने का सामान रखते हैं वहां रख लीजिए। आजकल पैकेट बंद भी आते हैं, आप वो भी ले सकते हैं, गरीबों में भी बांट सकते हैं, अपने घर पर भी रख सकते हैं। तो ये एक ऐसी वाइब्रेशन लेकर आएगा जिससे कि आपकी ज़िंदगी एकदम बदल जाएगी। यदि आप कहते हैं कि आप पर बहुत कर्जा है, यदि आप कहते हैं कि आपके परिवार में आर्थिक तंगी है, आप कहते हैं परिवार में खुशी नहीं है, परिवार दुखी रहता है, परिवार अशांत है। एक कथा और कहता हूँ, एक साधु संत थे, वह पांच घरों से भिक्षा मांगा करते थे। जिस पांचवें घर से वो रोजाना भिक्षा मांगते थे, वहां पर वो देखते थे कि हमेशा लड़ाई झगड़ा होता रहता है। एक दिन साधु महाराज ने हौसला करके परिवार के मुखिया को कहा कि मैं तेरे को यदि कुछ कहूँ तो तू आराम से सुनेगा और वैसा करेगा। उसने हाथ जोड़कर कहा कि प्रभु जरूर कहिए, मैं जरूर करूँगा, मैं अपने परिवार के कला क्लेश से बहुत परेशान हूँ। ये जब भी खाना खाने बैठते हैं लड़ना शुरू कर देते हैं, जब भी इकट्ठे बैठते हैं लड़ना शुरू कर देते हैं। साधु महाराज ने कहा तेरे परिवार को नज़र लगी हुई है और ऐसी वैसी नज़र नहीं, ऐसी नज़र है जो उतर भी नहीं सकती।
तो इसको उतारने के लिए तेरे को दिवाली से पहले धनतेरस की इंतजार करनी होगी। उस दिन तू मक्की का आटा ले आना और सौ किलो आटा लाना और बांट देना और एक किलो आटा घर में बना लेना। यदि सौ किलो ना ला सको तो किलो ले आना, दो किलो ले आना, जितना बांट सकते हो बांट देना। तेरे घर का कला कलेश सदैव के लिए समाप्त हो जाएगा। उस व्यक्ति ने ऐसा ही किया। मक्की का आटा उसने सौ किलो ही लिया, बांट दिया, एक किलो अपने घर के लिए ले आया, घर में रखा। अब साधु महाराज दो महीने बाद आए तो पूछते हैं तो उसने कहा, महाराज आपकी ऐसी कृपा हुई, ऐसा शीश मिला कि अब हमारे घर में कभी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता है। सभी बड़े प्रेम से रहते हैं, शांत मन से रहते हैं, अब कोई किसी से झगड़ता नहीं है। उसने कहा, महाराज ये हुआ कैसे? तब उन्होंने कहा, बेटा जो तुझे को मैंने मक्की का आटा बोला था, धनतेरस के दिन जो वाइब्रेशंस होती हैं वो इन चीज़ों के साथ आती हैं। एक कण के साथ एक प्रतिशत वाइब्रेशन आती है। अब तूने इतना आटा लिया तो कितने परसेंट वाइब्रेशन तेरे को मिल गई। तूने एक सोने का गिलास लिया, एक परसेंट मिली। तूने सोने की एक मुंदरी ली, एक परसेंट मिली। परंतु तूने जब मक्की का आटा लिया उसमें कितने कण थे, उतने परसेंट तेरे को वाइब्रेशन मिल गई। वाइब्रेशन पूरी लेनी है तो ये आटे से ही मिलेगी।
किसी और वस्तु में उतनी वाइब्रेशन मिल ही नहीं सकती।
इस प्रकार साधु महाराज के समझाने से उसे समझ आ गई। तो आप भी समझ गए होंगे कि आप एक बर्तन लाते हैं तो एक प्रतिशत वाइब्रेशन मिली, सोने की एक वस्तु लाते हैं तो एक परसेंट वाइब्रेशन मिली, परंतु यदि आप आटा ले आते हैं तो कितने हजार गुना वाइब्रेशन मिली, ये अर्थ है इसका। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वाइब्रेशन लेने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसे दिन साल में एक बार ही आते हैं, बार बार तो आते नहीं हैं। तो इसलिए इस धनतेरस को अभी बहुत घंटे पड़े हैं, ये सब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले। क्योंकि यदि आप शेयर नहीं करेंगे तो पूरा लाभ नहीं मिलेगा। कर भला हो भला अंत भले का भला, इस कहावत पर चलिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति मिले, ज़्यादा से ज़्यादा वाइब्रेशन मिले और आप ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ सकें।
अब मैं यहाँ इजाज़त चाहूँगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने से मेरा हौसला बढ़ेगा। और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें, ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें, उनको भी लाभ मिले। और जब उनको लाभ मिलेगा तो आपको उसका पुण्य प्राप्त होगा। तो यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यदि आपने जन्म पत्री दिखानी है तब भी आप व्हाट्सएप कीजिए। जन्म पत्री देखने की हमारी फीस होती है। आप जानते होंगे कि जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी। कई बार हम ग्रहों के उपाय करते रहते हैं परंतु हमें लाभ प्राप्त नहीं होता है। हम लगातार ग्रहों के उपाय कर रहे हैं, बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स के पास होकर आ चुके हैं, लेकिन लाभ नहीं मिला है। कारण क्या है? कारण ये होता है कि जन्म कुंडली में योग होते हैं। जब योग एक्टिवेट ना हो, कमज़ोर हो, तो ग्रह काम नहीं करते हैं। और जब ग्रह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपाय कितने भी कीजिए आपको लाभ नहीं, नहीं मिलेगा। कब तक? जब तक कि उस योग को बलि नहीं किया जाता, एक्टिवेट नहीं किया जाता। तो यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिए। सवाल है तब भी व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप का जवाब 4 या 5 दिन में मिलता है। फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और आप।